Welcome to snt. आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि mdcat 2021 क्या online होने जा रहा है और अगर ये online होने जा रहा है तो आपने किस तरह से प्रिपेयर करना है। mdcat 2021 के बारे में पीएमसी से ये न्यूज़ आई है कि mdcat 2021 online conduct होगा। online कंडक्ट होने से मुराद क्या है? online कंडक्ट होने से मुराद ये है कि ये एग्ज़ाम आपसे लिया जाएगा थ्रू अ कंप्यूटर बेस्ड टेस्टिंग। इसे सीबीटी बोला जाता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्टिंग। ये एग्ज़ाम बिल्कुल उसी पैटर्न पर लिया जाएगा जैसा इससे पहले आप जानते हैं कि नस्ट और, अ, uet अपने एग्ज़ाम्स कंडक्ट करते हैं। अब टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट 1,30,000 एक्सपेक्टेड है। तो क्या 1,30,000 स्टूडेंट्स का टेस्ट एक दिन में लिया जा सकता है? बिल्कुल नहीं। 1,30,000 स्टूडेंट्स का टेस्ट एक दिन में नहीं लिया जा सकता। इसके लिए वेरियस टेस्टिंग सेंटर्स बनाएंगे। फिलहाल ये एग्जिस्टिंग फैसिलिटीज़ को, अ, यूटिलाइज करेंगे। अ, नस्ट के एग्जामिनेशन सेंटर, वर्चुअल यूनिवर्सिटी के और uet के टेस्ट सेंटर्स पर ये फैसिलिटी दी जाएगी कि आप mdcat वहाँ पर जाकर अटेम्प्ट करेंगे। online से मुराद ये है कि आप डेजिग्नेटेड सेंटर पर जाएंगे और वहाँ पर जाकर इस टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे। ये टेस्ट तकरीबन 10 से 12 रोज़ तक मुसलसल होते रहेंगे। तो जाहिर है कि स्टूडेंट्स के जहन में ये बात आती है कि सर इस तरह तो हमारे साथ ज़्यादती होगी कि एक बच्चा जो पहले टेस्ट देता है, दूसरा बच्चा जब पेपर देगा तो उससे मुख्तलिफ पेपर होगा, तो क्या इनके डिफ़िकल्टी लेवल में फ़र्क होगा? बिल्कुल नहीं। ये तमाम पेपर्स एग्जैक्ट डिफ़िकल्टी लेवल पर बनाए जाएंगे। पीएमसी ने जो क्राइटेरिया एक्सप्लेन किया हुआ है, तमाम के तमाम पेपर्स उसी पर बनाए जाएंगे और हर स्टूडेंट को एक यूनिक ऑर्डर में क्वेश्चन अपीयर हो रहे होंगे। टोटल 10,000 क्वेश्चंस हैं जिनके एमसीक्यू बैंक से इसे उठाया जाएगा और हर एक को एक मुख्तलिफ पेपर दिखाई देगा with the same difficulty level. ये अटेम्प्ट कैसे करना है? जब आप mdcat के लिए रजिस्टर हो जाएंगे तो आपको एक यूज़र नेम और पासवर्ड दे दिया जाएगा। इस यूज़र नेम और पासवर्ड पर जाकर आप जब इनके एडमिशन पोर्टल पर लॉगिन होंगे डेजिग्नेटेड सेंटर के अंदर, तो आपके सामने पेपर ओपन हो जाएगा। ड्यूरिंग योर एग्जाम आपको एक वाइट पेपर दिया जाएगा जो कि स्क्रैच वर्क के लिए आप इस्तेमाल करेंगे। पहली बार लॉगिन होने के बाद आपके सामने क्वेश्चंस आना शुरू हो जाएंगे, साथ टाइमर चल रहा होगा। एक स्पेसिफिक टाइम ड्यूरेशन के बाद आप नेक्स्ट क्लिक करते जाएंगे और इसको ओपन करते चले जाएंगे। जो सवाल आपको आते हैं पहले सारे अटेम्प्ट कीजिए, बाद में जो क्वेश्चंस आपके अनअटेम्प्टेड हैं अगर वक्त बचा हुआ है तो आप उन्हें भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। आमतौर पर आपको एक प्रैक्टिस डे दिया जाता है इसके लिए। तमाम एग्जाम्स में uet और इससे पहले नस्ट वगैरह ने जो लिए प्रैक्टिस डे दिया जाता है। उस दिन आप सेंटर पे जाते हैं और ओरिजिनल एग्जाम की प्रैक्टिस करते हैं, उस सॉफ्टवेयर पर प्रैक्टिस करते हैं, रिवर्स करना, फॉरवर्ड करना, क्वेश्चन को, टाइम को देखना, स्किप क्वेश्चन को कैसे एक्सेस करना है, लॉगिन कैसे करना है, ये तमाम ट्रेनिंग आपकी एक मॉक एग्जाम के ज़रिए करवा दी जाती है। इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि ये इंतहाई एक्यूरेट सिस्टम है और जो ही आप पेपर ख़त्म करेंगे आपको आपके आंसर्स दिखाई देंगे।
mdcat के बारे में ताज़ा तरीन मालूमात के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको वक्तन फ़वक्तन नोटिफिकेशन मिलते रहें और आप mdcat की लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में अपडेट रहें।